शहर में खाने पीने से लेकर हर तरह के सामान की किल्लत, लेकिन यह सिलसिला रुकने वाला नहीं है क्योंकि ड्राइवरों ने स्टेयरिंग ही छोड़ दिया है। जो नया कानून आया है HIT AND RUN कानून के अंदर, जिस तरीके से सरकार HIT AND RUN कानून को लागू किया है, इस पूरी वीडियो में हम आपको बताएँगे। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जिस तरीके से जो HIT AND RUN कानून को लागू करा गया है, पूरे देश में जो ड्राइवर हैं वो गुस्से में हड़ताल पे बैठ गए हैं। इस कानून के तहत, इस नए कानून में ये बताया गया है कि अगर दुर्घटना स्थल पर अ, किसी को अगर आप दुर्घटना से एक्सीडेंट हो जाता है तो इसमें ड्राइवर को 10 साल की सज़ा होगी और साथ ही साथ 7 लाख रुपए का जुर्माना तक भरना पड़ सकता है। वही ड्राइवर बोल रहे हैं कि 7 लाख का जुर्माना हम कैसे भरेंगे, क्योंकि उनकी महीने की जो सैलरी होती है, इनकम होती है, वो 10 से 15 हज़ार होती है और कुल मिला के अगर देखा जाए तो साल में ही कुछ 1 या 2 लाख रुपए बन पाते हैं। और वहीं ये लोग अगर दुर्घटना स्थल को छोड़ के भाग जाते हैं तो इनको 7 लाख रुपए तक का जुर्माना भरना पड़ सकता है। तो वही ये लोग सरकार से कह रहे हैं कि हम 7 लाख रुपए तक का जुर्माना कैसे भरेंगे। इस कानून को लेकर बड़े स्तर पर ड्राइवर जो हैं वो आंदोलन कर रहे हैं। पेट्रोल और डीजल की किल्लतें होने लग गई हैं, क्योंकि ड्राइवर अगर पेट्रोल और डीजल का ट्रांसपोर्ट नहीं करेंगे तो पेट्रोल और डीजल की किल्लतें हो गई हैं, पेट्रोल पंप पे भीड़ जमा होना शुरू हो चुकी है। इस तरीके से ट्रांसपोर्ट का काम ड्राइवरों के हाथ में होता है, सब्जी से लेके तमाम चीज़ें पहुंचाना, पेट्रोल और डीजल का काम भी ड्राइवरों के हाथ में होता है। और अगर वही ड्राइवर स्टेयरिंग ही छोड़ देंगे तो किस तरीके से ट्रांसपोर्ट करा जाएगा। तो अगर ट्रांसपोर्ट नहीं होगा तो पूरी अर्थव्यवस्था में ही दिक्कत आ जाएगी, तो इस, इसमें पूरी देश की अर्थव्यवस्था गिर सकती है। इस तरीके से HIT AND RUN कानून के तहत पूरे ड्राइवरों में गुस्सा दिखने, देखने को नजर, देखने को मिल रहा है। वहीं दूसरी तरफ JANTAR MANTAR पे भी इसको लेके हड़ताल जारी है। कहा जा रहा है कि ये जो काला कानून है, ये काला कानून नहीं, फांसी का फंदा बन चुका है। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये पूरी जनता कह रही है, जो ड्राइवर, ड्राइवरिंग करते हैं और जो ड्राइवर हैं ये कह रहे हैं कि ये काला कानून है, फांसी का फंदा बन चुका है। जिस तरीके से अमित शाह और MODI जी ने संसद में बैठ के खुद ही फैसला कर लिया कि HIT AND RUN कानून लागू करेंगे, लेकिन वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो उन्होंने जनता से सोचा ही नहीं, जनता से सोच विचार ही नहीं करा कि हजार दस से पंद्रह हजार रुपये कमाने वाला अगर एक ड्राइवर 7 लाख रुपए कहाँ से भरेगा। इस कानून के लागू होने के बाद 10 दिन के अंदर अंदर ही सरकार को घुटने में लाने का काम कर दिया है और शाम तक होते होते सरकार ने ये फैसला किया इस कानून में जांच की जाएगी और उसके बाद इसको लागू करा जाएगा। लेकिन जनता अभी भी आक्रोश दिखा रही है और कह रही है कि सरकार का काम, सरकार का काम होता है बस हम पे कानून थोप देना। अगर आप देखें जिस तरीके से ओपीएस के, ओपीएस को लेकर रामलीला मैदान में लाखों लोग जमा हुए थे और अभी भी ओपीएस की मांग कर रहे थे, लेकिन सरकार ने एनपीएस लागू करा, उसके खिलाफ आंदोलन हुआ। आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी देख लीजिए, न्यू एजुकेशन पॉलिसी में छात्राओं का आंदोलन हुआ। वहीं दूसरी तरफ अब ये जो HIT AND RUN कानून ला, लाया गया है, इस पर भी जो ड्राइवरों की हड़ताल अभी तक जारी है। इस पर तमाम लोगों की प्रतिक्रियाएं आए हैं, हम आपको ट्वीट पढ़ के बता देते हैं। जिस तरीके से राहुल गांधी ने बोला है कि बिना प्रभावित वर्ग से चर्चा और बिना विपक्ष से संवाद के कानून बनाने की जिद लोकतंत्र की आत्मा पर निरंतर प्रहार है। जब डेढ़ सौ से अधिक सांसद निलंबित थे, तब संसद में शहंशाह ने भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ ड्राइवर्स के विरुद्ध एक ऐसा कानून बनाया जिसके परिणाम घातक हो सकते हैं। सीमित कमाई वाले इस मेहनती वर्ग को कठोर कानूनी भट्टी में झोंकना उनकी जीवनी को पूरी तरह प्रभावित कर सकता है और साथ ही इस कानून का दुरुपयोग संगठित भ्रष्टाचार के साथ वसूली तंत्र को बढ़ावा दे सकता है। लोकतंत्र को चाबुक से चलाने वाली सरकार शहंशाह के फरमान और न्याय के बीच का फर्क भूल चुकी है। वहीं दूसरी तरफ AKHILESH YADAV कह रहे हैं कि आजकल तथाकथित डबल इंजन की भाजपा सरकार दरअसल डबल दबाव में फंसी सरकार बन गई है। भाजपा एक तरफ उनके दबाव में है जिनके फायदे में से फायदा उठाने के लिए वो जन विरोधी कानून लाते हैं, दूसरी तरफ जब जनता एकजुट हो जाती है तो भाजपाइयों को जनता के दबाव में अपने फैसले आखिरकार लौटाने ही पड़ते हैं। सही मायनों में तो तथाकथित डबल इंजन की भाजपा सरकार ट्रिपल खोपड़ी व्यंजन की सरकार बन गई है, क्योंकि इसमें तीसरा पक्ष भाजपा के उन तर्कहीन विवेकहीन समर्थकों का भी है जो भाजपाई फैसलों और कानूनों को सही साबित करने के लिए हर तरह का कुर्तक करते हैं, लेकिन भाजपा हार के डर से ये फैसला, ये कानून वापस ले लेती है, तो वो भी भाजपा को खरी खोटी सुनाते हैं क्योंकि वह मुंह दिखाने लायक नहीं रह जाते। ड्राइवरों की स्टीयरिंग मोड़ना आता है। वहीं AKHILESH YADAV, राहुल गांधी और अजीत अंजुम जैसे लोगों ने भी इस पे ट्वीट करा है और कहा है कि इस तरीके का जो कानून लाए हैं, बिना सोचे समझे कानून को ऐसे लागू कर देना ये ड्राइवरों के लिए बहुत ही हानिकारक हो सकता है, क्योंकि दस, अ, सात लाख रुपए वे कहाँ से भरेंगे। जिस तरीके से ये जो कानून लागू किया गया है इसमें घूसखोरी बढ़ने का, अ, ज़्यादा मामले सामने आए, क्योंकि अगर जहाँ पे, अ, सात लाख रुपए देने का ड्राइवर को सात लाख रुपए जहां देने पड़ जाएंगे, वहीं दूसरी तरफ, अ, पुलिस वाले कहेंगे कि आप हमें पैसे दे के रफा दफा कर दीजिए और आपका केस भी नहीं बनाया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ एमपी के डीएम कहते हैं कि तुम्हारी औकात क्या है, ड्राइवरों को उन्होंने ऐसा बोला है कि तुम्हारी औकात क्या है। वहीं ड्राइवर ने वही बोला कि हम न्याय की मांग कर रहे हैं, ये जो ऐसा कानून लाया गया है हमारे लिए, हम उसी की तो लड़ाई लड़ रहे हैं, न्याय के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। वहीं जगह जगह हमें, अ, ड्राइवरों के लिए आंदो-, अ, ड्राइवर जो ये आंदोलन कर रहे हैं जगह जगह हमें देखने को मिल जाएंगे। आज भी एक आंदोलन हुआ था, वही सब यही कह रहे हैं कि ये काला कानून जो पारित किया गया है और, अ, शाम में ही इसको कहा गया कि इस पे जांच होगी, लेकिन वही कह रहे हैं जांच होने की क्या है, हमें लिखित में दीजिए कि आप ये कानून पारित नहीं करेंगे, क्योंकि भाजपा सरकार का देखा गया है कि वो कोई भी कानून लाती है, नई पॉलिसी लाती है, ओपीएस हो, ओपीएस एनपीएस हो और न्यू एजुकेशन पॉलिसी हो, वो हम पे थोप देती है। छात्राओं का आंदोलन देखने को मिल जाता है, जो एनपीएस पेंशन स्कीम से जुड़े लोग हैं उनका आंदोलन देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ ड्राइवर भी हड़ताल पे बैठ चुके हैं। कब तक ये ऐसा ही जारी रहेगा और भाजपा सरकार अपनी तानाशाही कब खत्म करेगी, वही जनता का जानना है। क्योंकि ये जो कानून है HIT AND RUN कानून, ये सिर्फ ट्रक ड्राइवर के ऊपर नहीं है, जो कार चलाते हैं, बाइक चलाते हैं, इनके ऊपर भी है। जिस तरीके से जो फूड डिलीवरी वाले लोग हैं उनको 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 एक समय दिया जाता है कि 30 मिनट के अंदर अंदर ही आप हमें डिलीवरी कर दीजिए, क्योंकि 30 मिनट के बाद कोई पैसा ही नहीं देता है। वहीं फूड डिलीवरी में कहा जाता है, जैसे डोमिनोज, पिज़्ज़ा हट, इस समय होता है कि 30 मिनट के अंदर अंदर ही आपको पिज़्ज़ा समय पे पहुंचाना होगा, तो उसमें कार जो बाइक है वो तेज़ भी चलानी पड़ती है क्योंकि समय पे सामान पहुंचाना होता है। वहीं दूसरी तरफ अगर गलती से एक्सीडेंट हो भी जाता है तो दुर्घटना स्थल को छोड़ के भी नहीं जा सकते, क्योंकि आपको 10 साल की जेल हो जाएगी और 7 लाख का जुर्माना भरना पड़ेगा। जब ये कानून लागू किया गया तो इसमें बत, इसमें बताया जा रहा है कि जब भी 150 सांसद निलंबित किए गए थे तब ये कानून लागू किया गया। और जो HIT AND RUN कानून है इसको नेशनल मीडिया ने कहीं भी नहीं दिखाया है, बल्कि इसका प्रचार और किया गया। वहीं सोशल मीडिया इस पर सवाल उठा रहा है और जो ट्रक ड्राइवर उन्होंने सीधे सीधे धमकी दे दी है कि अगर आप ये कानून वापस नहीं लेते हैं तो हम आपको वोट नहीं देंगे। तो सीधे तौर पर देखा जा सकता है कि ये जो ट्रक ड्राइवर वाले लोग हैं, जितने भी ड्राइवर है, वो सरकार पर दबाव बना रहे हैं, क्योंकि सरकार जो है ऐसे कानून थोप देती है और इसका जो भुगतान करना पड़ता है वो जनता को करना पड़ता है। और, और जो बिना सोचे समझे जो भाजपा सरकार है ऐसे कानून ले आती है और भुगतान जनता को करना पड़ता है। तो वहीं अगर देखा जा सकता है कि 10 दिन के अंदर अंदर ही जब ये कानून शाम तक वापस वापस नहीं लिया गया, लेकिन ये कहा गया कि इसमें जांच पड़ताल होगी फिर ये कानून वापस लिया जाएगा या लागू किया जाएगा। लेकिन वहीं अगर देखा जा सकता है कि अगर ये कानून में जांच पड़ताल की जानी चाहिए, शाम तक ऐसा बोला गया की जाएगी, उसके बाद लागू किया जाएगा, तो एक तरीके से देखा जा सकता है कि वोट बैंक के जो चुनाव नज़दीक आ रहे हैं तो वोट नहीं मिलेंगे, इसी के चलते भाजपा सरकार ने इस तरीके का फैसला लिया है। लेकिन फैसला जनता के ही हाथ में है, अगर जनता के हित में MODI सरकार नहीं फैसला लेगी तो कोई उन्हें वोट नहीं देगा। तो ये जो पूरा जो कानून लाया गया HIT AND RUN कानून, जो आपकी इस पे क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। धन्यवाद।